असलाम अलेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब वेलकम टू माइ चैनल डी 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 टी टेक्निकल आज हम बात करेंगे सान्यों के कुछ एर्र कोड्स के बारे में सान्यों की ताप लोड आटोमेटिक वास्टिंग मशीन है इसका मॉडल नंबर है एस डी डी एएफ फाइफ है एच्टिन मैंने यहां जैसे पनाट वाउन की तो एए अलो को डाजा रहे है सान्यों की टाप लोड वाशनी मशीन पर बत करेंगे यह ए एर्र क्यूं आता है तो ए एर्र कोड्स के तो आरे में सेंप का वाटर लेवल्व सेंसर या परेशर सुँच जिसे हम कहते हैं वह हो जाए या उसकी कोई wire disconnect हो जाए तो तब ये एरर कोड आता है गैज जो इसका water level sensor जो होता है वो इस तरह टॉप पर ही लगा होता है वो कुछ देखने में इस तरह से होता है गैज ये automatic machine में water level को maintain करता है और ये two point water level switch है जब इसकी कोई wire disconnect हो जाए यहां ये खुद खराब हो जाए तो ये ea error code आता है गैज ये ea error code का fault PCB की वज़ा से भी आ सकता है तो बात करेंगे guys इसके u4 error code के बारे में तो machine machine को जब आप spin पे लगाते हैं तो आपको एक error देखने को मिलता है guys ये error u4 error code ये किस वज़ा से आता है ये door switch की वज़ा से guys ये error code आता है ये door switch जो इसके mechanical work करता है इसके door up down होने के वज़ा से ये switching करता है guys कुछ इस तरह से इसके door switch में ये space आ जाता है आप देख सकते हैं ये space ये space आने के वज़ा से ये सही से work नहीं कर पाता गाई ये space आ जाने के वज़ा से ये current path मुकमल नहीं होपाता जिसके वज़ा से door switching सही से होने ही पाती है तो इसलिए ये u4 error code आता है और अकसर fault ऐसे भी आते हैं जिसमें ये points में carbon आ जाता है जिसके वज़ा से सही से current path मुकमल नहीं होता स्विचिंग नहीं हो पाती है तो यू-फॉर एर्र कोड आता है मैं आपको दिखा देता हूं यह देखें यह कुछ इस तरह से इसके साथ बिल्कुल अटैच होती है इस तरह से तो गाइज अब बात करेंगे इसके यू-थृ एक्सर वकाद स्पिन्ग पे आने पर यह अक्सर यह यू-3 का एर्र कोड देती हैं इसके यू-3 एर्र कोड की बहुत सी वजुहात हो सकती है आप यह अक्सर ऐसे होता है कि यह जो वश्म मशीन है यह अन्बैलंस होती है तो उसकी वज़ा से यह वब्लिंग करती है वब्लिंग की वज़ा से यू-3 का एर्र आता है कुछ इस तरह से इसमें स्पेस पैदा हो जाता है यह फ्लोर पर सही फिक्स नहीं होती है जिसकी वज़ए से यू-3 एर्र कोड आता है और बाज अकाद गाईज आप अगर अन-बैलेंस डालते हैं या बहुत ज्यादा क्लोड डालते हैं इसमें जो लोड होता है वह बहुत ज और इसके यह बहुत कम रेर केसिस आते हैं जिसमें इसका जो वाटर बैलेंसिंग रिंग में जो वाटर होता है जो सेंट्रिफुगल फोर्स को मैंटेन करने के लिए होता है ताकि यह विबलिंग ना करे ड्रम तो उसमें अगर किसी वज़़ा से पानी लीक हो जाए पानी पानी कंगा निकल जाए तो उसकी वज़़ा से तब यह ड्रम बहुत ज्यादा वबलिंग करेंगा और जिसकी वज़़ा से यह यू 3 एरर कोड़ आएगा तो खाइस अब हम बात करेंगे कि यह एरर कोड़ आता वाशंग मशीन को कैसे पता चलता है कि यह ड्रम वाबलिंग कर रहा है कैसे पता चलता है washing machine की back side पे एक back cover लगा होता है उसमें आप खोलने के बाद आप ये इस corner में देखेंगे जहां पर door switch इंस्टाल होता है उसी corner में देखेंगे आप कि ये इस तरहां से एक liver type लगा होता है इसमें washing machine का drum कुछ हच से ज्यादा वब्लिंग करें तो washing machine का जो drum है कुछ इस तरहां से liver को hit करता है देखिए तो इस तरहां से इस mechanical force से यहां से देखें ये कुछ इस तरहां से work करता है और ये door switch को कुछ इस तरहां से signal देता है ताकि ये ताकि जो इसका ये door switch है ये disconnect हो जाए और ये u3 का error code दे दें अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें मेरे चैनल को subscribe करें और आपको कोई question पूछना हो मुझे इस टाप लोड washing machine error code के बारे में तो आप मुझे comment कर सकते है मैं उसका answer आपको जरूर देदूँगा friends तो आप मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा हम मिलेंगे इन्शाला next video में तब तक के लिए good bye